Assalam O Alaikum guys, welcome to my YouTube channel Forcesdream. मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल Forcesdream को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन के बटन पर क्लिक करें ताकि मेरे आने वाली कोई भी न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आप मिस ना करें और आपको बर वक्त मौसूल हो सके। सो, आज की मेरी वीडियो NUMS Result की बेस पर है कि NUMS का रिज़ल्ट अनाउंस हो चुका है। आप वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हैं और वेबसाइट की अगर मैं डिटेल्स शेयर करूं कौन सी वेबसाइट है, सो वो है www.numspak.education.pk। आप वो लिखेंगे तो आपके पास रिज़ल्ट शो होना शुरू हो जाएगा। अब मैं आपके साथ इस वीडियो में उसकी डिटेल्स शेयर करूंगी कि मेरिट किस तरह बनता है या why NUMS result is out of 100%। इसमें इस वीडियो में मैं आपके साथ वो एक्सप्लेन करूंगी and how to calculate merit for NUMS 2022। So start करती हूँ। सबसे पहले आपने जाना है www.numspak.education.pk, क्योंकि सिर्फ अगर आप लिखेंगे नम्स पाक डॉट पी, अगर आप सिर्फ नम्स लिखेंगे तो वो आपके पास पूरी डिटेल्स शेयर नहीं होंगी और वो फेक वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो इसलिए आपने नम्स पाक डॉट एजुकेशन डॉट पी के पर जाएंगे तो आपके पास इस तरह का इंटरफेस शो होगा जिसके ऊपर लिखा हुआ होगा download MDCAT NUMS 2022 result, click here. आपने क्लिक करना है और फिर आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। सर्च आप रोल नंबर के थ्रू सर्च कर सकते हैं जो कि आपकी स्लिप पर मौजूद होगा जो आप टेस्ट वाले दिन लेकर गए थे साथ। आप सी एन आई सी के थ्रू, एन आई सी ओ पी के थ्रू एंड पासपोर्ट्स के थ्रू आप अपना रिजल्ट सर्च कर सकते हैं। ऊपर आपने रोल नंबर लिखना है, नीचे आपने कैप्शन ऐड करना है जो कि गिवन होगा, तो फिर आपके पास रिजल्ट कार्ड शो होना शुरू हो जाएगा। अच्छा जी, इन्होंने जो इम्पोर्टेंट नोट लिखा है जो कि अनाउंसमेंट है वो बेसिकली कि retotalling request allowed till 4 P M ninth November 2022। अगर किसी ने रीटोटलिंग करवानी है तो यस यू कैन अप्लाई, और जो इसकी लास्ट डेट है वो नाइन्थ नवंबर 2022 है। आपने नाइन्थ नवंबर 4 पी एम लास्ट डेट है, 4 बजे तक आप करवा सकते हैं। तो इसलिए अगर आपने रीटोटलिंग करवानी है तो प्लीज़ देर मत कीजिए, फ़ौरन अप्लाई कीजिए। और फिर बाद में लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि कब हम रीटोटलिंग का अप्लाई कर सकते हैं, तो yes you can apply from now till ninth November 2022 4 P M. और इन्होंने रीटोटलिंग के अप्लाई करने का जो एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक भी नीचे गिवन है, वहाँ पर आप कर सकते हो। और अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं NUMS के रिज़ल्ट से रिलेटेड या आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आपने इट्स ये नीचे ईमेल दी हुई है, आप उस पर ईमेल कर सकते हैं, ईमेल के थ्रू अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सो, अगर मैं और दूसरा जो आपका क्वेश्चन आपके माइंड में ये आ रहा है कि हम 100% में से उन्होंने क्यों दिया रिज़ल्ट, हालांकि आपका टेस्ट 150 का हुआ था। तो मैं आपको बताती चलूँ कि आपका 150 का जो टेस्ट हुआ था उसमें उन्होंने 100% इसलिए किया क्योंकि NUMS ने बताया कि जो 95% होगा वो आपकी टेस्ट की वेटेज होगी NUMS टेस्ट की, और जो 5% है वो साइकोलॉजिकल टेस्ट की होगी। तो इसलिए उन्होंने उन दोनों को कंबाइन करके आपको 100% में से रिज़ल्ट दिया है। और अगेन रिपीट कर दूँ, 95% आपका NUMS का टेस्ट है और 5% आपका साइकोलॉजिकल टेस्ट है, ठीक है। तो उसको मिलाकर 100% है। अगर मैं आपको बताऊं कि आप मेरिट किस तरह फाइंड कर सकते हैं, हैं आपका NUMS ने अभी तक 2022 का मेरिट का फार्मूला शेयर नहीं किया कि वो कौन सा अप्लाई करेंगे, लेकिन जो एक्सपेक्टेड है वो है 10% मैट्रिक, 40% FSc and 50% NUMS MDCAT 2022। अग-, और अगर आप मेरिट फाइंड कर-, करना चाहते हैं तो उसका फार्मूला मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। आपने मैट्रिक के जो ऑब्टेन मार्क्स हैं उसको डिवाइड करना है टोटल मार्क्स से और मल्टीप्लाई करना है 10 से। फॉर एग्जांपल आप इसको ए कह दें और आपका जो आंसर आएगा वो आपके मैट्रिक के मार्क्स होंगे 10% में से। एफएससी के लिए आपने जो ऑब्टेन मार्क्स हैं उसको डिवाइड करना है टोटल मार्क्स से, मल्टीप्लाई करना आपने 40 से, तो ये आपके एफएससी के परसेंट आ गए 40% में से। और अगर NUMS के फाइंड करना है तो आपने जो ऑब्टेन किए हैं डिवाइडेड बाय 100, क्योंकि उन्होंने 100% में से दिया, और मल्टीप्लाई बाय 100, अ, सॉरी मल्टीप्लाई बाय 50, तो आपके पास NUMS की आ जाएगी। अब हम इन सबको ऐड कर देंगे तो आपके पास टोटल आपका मेरिट आ जाएगा कि आप किस कैटेगरी में फॉल करें। सो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।